हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Education Sangrah पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं हम Bihar board class twelve Hindi सौ marks का एक चैप्टर है उषा। उषा के 29 very very important objective question इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। यानी उषा के द्वारा जितने भी एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना है, और आपका एग्ज़ाम 2023 में है, चाहे आप साइंस से हैं या फिर कॉमर्स से हैं या फिर आर्ट्स से। फरवरी में आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है। यह आपका क्विक रिवीजन है, अच्छे से क्वेश्चन को देखिएगा, प्रत्येक क्वेश्चन का कमेंट जो मैं आंसर लिखिएगा। हम क्वेश्चन को रीड करेंगे और उसका आंसर जो आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। देखिए, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हमेशा जो है हम ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सी कविता लिखी है? शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सी कविता लिखी है? ऑप्शन ए है पुत्र वियोग, ऑप्शन बी है उषा, ऑप्शन सी है हार जीत और ऑप्शन डी है अधिनायक। तो आप सभी को बताना है कि शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सा कविता लिखा है। फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए तो इसका आंसर कि शमशेर बहादुर सिंह ने कौन सा कविता लिखा है। तो याद रखिएगा आप लोग अच्छे तरह से, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा उषा। और पुत्र वियोग के जो लेखिका हैं यानी कवित्री हैं, सॉरी लेखिका नहीं कवित्री हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं दूसरा नंबर प्रश्न। दूसरा नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, शमशेर बहादुर को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? फटाफट कमेंट करके बताइए दूसरा का करेक्ट आंसर। जल्दी से बताइए शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा कवियों के कवि कहे जाते हैं Shamsher Bahadur Singh, option number C correct है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा प्रश्न है। देखिए यह सेम क्वेश्चन अभी कराए हैं, कवियों के कवि किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा कवियों के कवि हम लोग शमशेर बहादुर सिंह को कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। दो तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, पहला किस टाइप का क्वेश्चन होगा तो देखिएगा शमशेर बहादुर सिंह को हिंदी साहित्य में क्या कहा जाता है, तो याद रखिएगा कवियों के कवि। और यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है कवियों के कवि किसे कहा जाता था, किसे कहा जाता है, तो याद रखिएगा शमशेर बहादुर सिंह को, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएँ नामक काव्य कृति का संपादन किसने किया? शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएँ नामक काव्य कृति का संपादन किसने किया? तो याद रखिएगा सभी बच्चे कमेंट करके इसका आंसर बताइए। तो चौथा का करेक्ट आंसर क्या होगा बताना आपको। शमशेर बहादुर सिंह की प्रतिनिधि कविताएँ नामक काव्य कृति का संपादन किसने किया है? तो चौथा नंबर प्रश्न का आंसर याद रखिएगा सभी बच्चे, इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नामवर सिंह हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। पांचवा नंबर प्रश्न कह रहा है, उषा का जादू कब टूट जाता है? उषा का जादू कब टूट जाता है? ऑप्शन ए है सूर्योदय होने पे, ऑप्शन बी है दोपहर होने पे, ऑप्शन सी है अंधेरा होने पे, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो सभी बच्चे याद रखिएगा, पांचवा नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, सूर्योदय होने पे, ऑप्शन ए करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छठा है, शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? ऑप्शन ए है हिंदी अंग्रेजी कोश, ऑप्शन बी है उर्दू अंग्रेजी कोश, ऑप्शन सी है उर्दू हिंदी कोर्स, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सभी बच्चे कमेंट करके बताइए कि छठा नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा। देखिए इसको अच्छे तरह से आपको याद रखना है, शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? तो छठा नंबर क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, हिंदी उर्दू हिंदी कोश, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, शमशेर बहादुर सिंह किस साहित्यकार के समकालीन थे? ठीक है, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, शमशेर बहादुर सिंह किस साहित्यकार के समकालीन थे? ऑप्शन ए है प्रेमचंद्र, ऑप्शन बी है जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन सी है कबीर दास, ऑप्शन डी है नागार्जुन। तो दोस्तों याद रखिएगा, शमशेर बहादुर सिंह कौन से साहित्यकार के समकालीन थे? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, नागार्जुन, ऑप्शन डी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ है, शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप्तक में आनी शुरू हुई? शमशेर बहादुर की रचना यानी शमशेर बहादुर सिंह की रचना किस सप, सप्तक में आनी शुरू हुई? कौन से सप्तक में आपको बताना है, पहला सप्तक या फिर दूसरा या तीसरा या इनमें से कोई नहीं। तो सभी बच्चे याद रखिए, यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं तो याद रखना है आपको। आठवां नंबर क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, दूसरा सप्तक में, ऑप्शन बी करेक्ट है। चलिए आगे देखिए, शमशेर बहादुर सिंह की कौन सी रचना नहीं है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है जो निम्नलिखित है, इसमें से कौन सा जो है रचना वो शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा रचित नहीं किया गया है। तो नौ नंबर प्रश्न का आंसर सभी बच्चे याद रखिएगा, सतह से उठता आदमी, ऑप्शन डी करेक्ट है। ठीक है, नौवां नंबर प्रश्न का ऑप्शन डी करेक्ट है। आगे देखते हैं, शमशेर बहादुर सिंह की कौन सी रचना है? ठीक है, शमशेर बहादुर सिंह की रचना कौन सी है? तो याद रखिएगा यहाँ पे उदिता हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, शमशेर बहादुर सिंह ने उन्नीस सौ अठहत्तर में किस देश की यात्रा की? शमशेर बहादुर सिंह ने उन्नीस सौ अठहत्तर में किस देश की यात्रा की?
संयुक्त राज्य अमेरिका, सोवियत रूस या फ्रांस या फिर नेपाल। तो याद रखना है आपको उन्नीस सौ अठहत्तर में शमशेर बहादुर सिंह कौन से देश का यात्रा किए थे? तो ग्यारह नंबर प्रश्न का आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सोवियत रूस, ऑप्शन बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका बारह क्या कह रहा है, शमशेर बहादुर सिंह ने किस स्थान से बीए किया? शमशेर बहादुर सिंह ने किस स्थान से बीए किया? ऑप्शन ए है इलाहाबाद, ऑप्शन बी है दिल्ली, ऑप्शन सी है बनारस और ऑप्शन डी है कानपुर। तो दोस्तों आप लोग को याद रखना है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, इलाहाबाद हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका तेरह नंबर प्रश्न क्या है, शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा? शमशेर बहादुर सिंह का संबंध किस विश्वविद्यालय से रहा? तो आप सभी को याद रखना है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा, विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका चौदह है। चौदह नंबर प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, उषा कवि कविता में प्रातःकाल को किसे समान बताया गया है? उषा कविता में प्रातःकाल को किसके समान बताया गया है, यानी किसके बराबर, यानी किसके समान बताया गया है? तो याद रखिएगा आंसर आपका हो जाएगा नीले शंख के समान, ऑप्शन इसका बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, सुकून की तलाश क्या है? सुकून की तलाश क्या है? उपन्यास, कहानी, गजलें या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग को याद रखना है पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर गजलें हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, प्रकृति वर्णन से संबंधित कविता कौन है? गांव का घर, उषा, साकेत या फिर हार जीत। तो दोस्तों याद रखना है प्राकृतिक वर्णन से संबंधित जो कविता है दोस्तों वह आपका जो है उषा है, और उषा के जो लेखक है वह कौन है? शमशेर बहादुर सिंह। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह है, दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? दूसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष दोस्तों आप लोग को याद रखना है, आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ संतावन, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों याद रखिएगा जन्म, लेखक का जन्म कब हुआ था, मृत्यु कब हुआ था, यह आप लोग को याद रखना है। ठीक है, तो शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो अट्ठारह नंबर प्रश्न का ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे अठारह तेरह सॉरी तेरह जनवरी उन्नीस सौ ग्यारह को। चलिए आगे देखते हैं, शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या था? तो याद रखना है शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का जो नाम था दोस्तों वह आपका जो है धर्म देवी था, यानी उन्नीस नंबर प्रश्न का यहाँ पे देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन छूट गया, यानी यहाँ पे बी पे है धर्म देवी, वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं बीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? कौन सी कहानी, कौन सी कृति, कौन सी कृति शमशेर बहादुर सिंह की है? तो दोस्तों याद रखिएगा इन निम्नलिखित ऑप्शन में से आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका 21 क्या कह रहा है, कौन सी कृति शमशेर बहादुर की नहीं है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा कृति जो है शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा रचित नहीं है कृति, ठीक है। तो 21 नंबर प्रश्न का आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, भारत इतिहास और संस्कृति, ऑप्शन डी करेक्ट है। आगे देखिए, सुकून की तलाश क्या है? तो सुकून की तलाश दोस्तों याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका ऑप्शन ए हो जाएगा गजलों का संग्रह, ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए तेईस नंबर प्रश्न का आंसर, प्रभातकालीन आकाश कैसा होता है? प्रभातकालीन आकाश कैसा होता है? तो तेईस का आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, नीले शंख जैसा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किसका जादू टूटता है? किसका जादू टूटता है? तो चौबीस का आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, उषा का। चलिए आगे देखते हैं, पच्चीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो याद रखिएगा शमशेर बहादुर सिंह है, ऑप्शन डी करेक्ट है। और कवियों का कवि किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा शमशेर बहादुर सिंह। चलिए आगे देखिए, छब्बीस का जल्दी से बताइए, चुका भी नहीं हूँ मैं, चुका भी नहीं हूँ मैं के रचयिता कौन है? तो 26 का याद रखना है आपको शमशेर बहादुर सिंह, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट है। चलिए आगे देखे, देखते हैं, सुकून की तलाश किसकी रचना है? तो 27 का आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, इकबाल की, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न देखते हैं, शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कहाँ हुआ? तो 28 का दोस्तों याद रखिएगा देहरादून, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका उनतीस है, शमशेर यानी शमशेर बहादुर द्वारा रचित उषा का जादू कब टूटता है? तो उषा का जादू जो है दोस्तों कब टूटता है? तो सूर्योदय होने पे उनतीस का आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, ठीक है। आपको किस सब्जेक्ट पे चाहिए वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। वीडियो के नीचे जो कमेंट आता है लाइव चैट में नहीं बताना है, कमेंट में बताना है कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा, और आप सभी को बताना है कि नेक्स्ट वीडियो किस चैप्टर पे चाहिए, किसका ऑब्जेक्टिव आपको चाहिए, ठीक है। कमेंट करके ज़रूर ही बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए।